Good morning students. Welcome to standard fourth. Myself Shraddha Farki and I am your Gujarati and Hindi subject teacher. तो बच्चों, आज से हम हिंदी की पढ़ाई शुरू करेंगे। हिंदी में सबसे पहले हम एक कविता पढ़ेंगे। कविता का नाम है भारत के बच्चे। ये जो कविता है उसमें भारत के बच्चे अपने देश, अपनी मातृभूमि के लिए क्या क्या करना चाहते हैं उसकी हमें अच्छे से बात बताई है। तो मैं कविता का गान भी करूँगी और साथ ही साथ आपको समझाती भी रहूँगी। हम भारत के बच्चे हैं, बस आगे बढ़ते जाएँगे, आए सो तूफान सामने रोक न हमको पाएँगे। तो हम भारत के बच्चे हैं, यानी कि हम भारत माता के बच्चे हैं, बस आगे बढ़ते जाएँगे। हम अपने राह पर, राह मीन्स के रास्ता, तो हम अपने रास्ते में आगे बढ़ते ही जाएँगे। और एक बार हमने जो रास्ते में चलना शुरू किया उसमें हम आगे ही बढ़ते जाएँगे। आए सो तूफान सामने रोक न हमको पाएँगे। हमारे रास्ते में चाहे कितने भी तूफान आए, पर हम अपने रास्ते में कभी भी रुकेंगे नहीं और वो तूफान का सामना करेंगे और अपने रास्ते में हम आगे बढ़ते ही जाएँगे। कोई भी तूफान आएगा, कोई भी समस्या आएगी तो इसका भी हम सामना करके हम अपने राह पे आगे बढ़ते ही जाएँगे। एक बार हमने जो राह पर यानी कि जो रास्ते पर चलना शुरू किया, फिर हम वापस मुड़कर कभी भी पीछे आएँगे नहीं, हम बस हमेशा आगे ही बढ़ते जाएँगे। हमें न समझो नन्हे मुन्हे, हम साहस के पुतले हैं, दिल के हैं मजबूत बड़े, हम तन के लगते दुबले हैं। तो बच्चे बोलते हैं कि आप हमें ऐसे नन्हे मुन्ने बच्चे मत समझो। और वैसे हम क्या सोचते हैं कि ये नन्हा बच्चा है ना, नन्हा बालक है, तो ये क्या कर सकेगा। पर मैं आपको एक उदाहरण देती हूँ कि हम लोगों ने देखा है कि कृष्ण भगवान जो थे वो जब छोटे थे तो उसने अप, जो कृष्ण भगवान ने अपनी बाल्यावस्था में ये कितने बड़े बड़े कार्य किए थे ना, कि जो एक बड़ा आदमी भी नहीं कर सकता था, बराबर। तब किसी ने सोचा था कि इतना छोटा सा बालक इतना बड़ा काम करेगा? नहीं ना। तो आप लोग हमें ऐसे नन्हे मुन्ने बच्चे मत समझो, नन्हे मुन्ने बालक मत समझो। हम साहस के पुतले हैं। साहस यानी कि हम पूरे के पूरे हिम्मत से भरे हुए हैं, बराबर। तो आप हमें ऐसे मत समझो कि ये नन्हा मुन्ना बच्चा, ये नन्हा मुन्ना बालक कुछ नहीं कर सकेगा। हमारे अंदर तो बहुत ही साहस यानी कि हिम्मत भरी हुई है।
दिल के है मजबूत बड़े हम, तन के लगते दुबले हैं। हमारा जो दिल है वो बहुत ही मजबूत है। हम शरीर से तन, तन यानी कि शरीर, हम शरीर से भले ही दुबले पतले हो, पर हमारा जो मन है वो बहुत ही मजबूत है, हमारा दिल बहुत मजबूत है। आप लोग ना, आप लोगों ने देखा होगा कि कभी कभार क्या होता है कि जो एक बहुत मोटा आदमी होता है ना, पर उसका दिल जो होता है ना वो बहुत कमज़ोर होता है। तो आप थोड़ा भी उसको बोलोगे ना तो वो ऐसे ही रो पड़ेगा, बराबर। और कोई लोग ऐसे होते हैं कि वो दुबले पतले होते हैं, फिर भी वो बहुत स्ट्रांग होते हैं, बहुत मजबूत होते हैं। अगर आप उसे कुछ कहोगे तो वो आपको अच्छे से जवाब दे देगा, पर वो कभी भी हारेगा नहीं। तो हम तन से यानी कि शरीर के भले ही दुबले पतले हो, पर हमारा जो दिल है वो बहुत ही मजबूत है, बहुत स्ट्रांग है। जो हमसे टक्कर लेगा हम उसको सबक सिखाएंगे, हमें न समझो छोटे हम हैं काम बड़े करने वाले। तो कोई हमसे अगर टक्कर लेगा, हम भारत माता के लिए कुछ भी कर लेंगे। अगर कोई हमारे कार्य में आएगा और वो कुछ हमसे मुकाबला करने आएगा, टक्कर लेगा यानी कि मुकाबला करेगा, अगर वो कोई हमसे मुकाबला करने हमारे रास्ते में बीच में आएगा तो हम उसको अच्छे से सबक सिखा देंगे। फिर हम ऐसे उसको कब उसको अच्छे से सबक सिखाकर अपने रास्ते में से हटा देंगे। हमें न समझो छोटे हम हैं काम बड़े करने वाले। आप लोग हम लोगों को कभी भी छोटे मत समझो। हम छोटे हैं तो फिर भी हम लोग बड़े बड़े काम करने वाले हैं, हम लोग बड़े बड़े कार्य करेंगे। तो बच्चे बोलते हैं कि आप लोग ऐसे हमें छोटे मत समझो कि ये छोटा बच्चा कुछ नहीं कर सकेगा, हम बड़े बड़े काम करके आपको दिखाएंगे। बड़ी बड़ी बाधाओं से भी तनिक न है डरने वाले, चट्टानों को तोड़ फोड़ कर राहें नई बनाएंगे। तो हम हमारे रास्ते में, हम हमारी राह में जब आगे बढ़ेंगे तो कई सारी बड़ी बड़ी बाधाओं बाधाओं यानी कि कठिनाइयों हमें हम हमारे हमसे मुकाबला करने आएगी। आप लोग देखो कि जब जब भी आप कुछ कार्य की शुरुआत करते हो तो शुरुआत में आपको कितनी कठिनाई होती है, बराबर। फिर अगर आप हार कर बैठ जाओगे तो फिर आपका वो काम कंप्लीट होगा नहीं होगा। पर वो अगर वो अगर आपने शुरुआत में ही वो बाधा यानी कि जो कठिनाई आएगी उसको अच्छे से सॉल्व कर दिया होगा, उसका सामना कर दिया होगा, तो फिर कोई आपको ऐसे ही पीछे धक्का लगाएगा? नहीं ना, फिर आप आगे ही बढ़ते जाएँगे, यानी कि बड़ी बड़ी कठिनाइयों का भी हम सामना करेंगे। तनिक तनिक यानी कि जरा थोड़ा, तो हम बड़ी बड़ी बाधाओं से भी बिल्कुल यानी कि थोड़ा भी डरेंगे नहीं और हम उसका भी सामना कर लेंगे। चट्टानों को तोड़ फोड़ कर राहें नहीं बनाएँगे। चट्टानों, चट्टानों यानी कि पत्थर के बड़ी बड़ी शिलाएं, बहुत बड़े बड़े पत्थर। तो इसमें हमको ऐसा किया है कि ये जो हमारी हमारी जो राह है उसमें बड़ी बड़ी चट्टानों, चट्टानों यानी कि बड़े बड़े पत्थर रूपी बाधाओं, मुश्किलों वो आएगी तो वो मुश्किलों को भी हम तोड़ फोड़ कर दूर कर देंगे और हमारा हम हम अपना रास्ता नया बना लेंगे। तो इसमें हमको क्या दिखाया है कि अगर मैं आपको एक उदाहरण देती हूँ कि अगर हम रास्ते में चलकर जाते हैं और एक बहुत बड़ी शिला आकर आपके राज रास्ते में बीच में ही आ गई, तो आप क्या करोगे? वहाँ से वापस चले आओगे? नहीं ना, आप क्या करोगे कि वो पत्थर को तोड़कर आप अपना रास्ता आगे बढ़ाओगे, आगे आप अपना रास्ता बनाकर उस रास्ते पर चलकर आगे बढ़ोगे। तो चट्टानों रूपी बाधाएँ यानी कि पत्थर जैसी बड़ी बड़ी बाधाएँ, मुश्किलें भी हमारे रास्ते में आएगी तो हम उसको भी तोड़ फोड़ कर दूर कर देंगे और नई राह, नया रास्ता बनाकर आगे बढ़ेंगे। हमें न समझो यूँ ही हम है भारत माता की आशा, सब कुछ न्योछावर कर कर माँ की पूर्ण करेंगे अभिलाषा। तो ये बच्चे ऐसे बोलते हैं कि आप ऐसे कुछ भी मत सोचो, हम अपनी माता के लिए यानी कि हम अपने भारत देश के लिए कुछ भी कर लेंगे। आप लोग देखो कि ये हमारी जो बॉर्डर है बराबर, तो हम लोग देखते हैं ना कि हमारे जो सोल्जर्स होते हैं वो रात दिन ठंडी गर्मी बारिश कुछ भी नहीं देखते हैं और वो अपने देश यानी कि अपनी मातृभूमि को बचाने के लिए रात दिन वहाँ खड़े पग होकर सेवा करते हैं ना, बराबर। क्यों वो लोग वहाँ तैनात रहते हैं कि आस पास वाला या फिर कोई भी अपनी अपनी मातृभूमि को यानी कि हमारे देश को कोई कुछ तकलीफ ना दे, कुछ उस पर कोई आतंक ना फैलाए, इसलिए वो लोग वहाँ खड़े रहकर भी अपने अपने जीव की भी, वो अपने जान की भी परवाह नहीं करते हैं और वो लोग अपने भारत माता को बचाने के लिए वहाँ रहते हैं, बराबर।
तो हम अपनी भारत माता के लिए कुछ भी कर लेंगे। सब कुछ न्योछावर कर माँ की पूर्ण करेंगे अभिलाषा। हम अपना सब कुछ न्योछावर यानी कि बलिदान, हम हमारा सब कुछ न्योछावर यानी कि हम हमारा सब कुछ बलिदान देकर भी अपनी माँ यानी कि माँ मतलब कि यहाँ हमको भारत माता की बात बोला है। तो भारत माता की अभिलाषा अभिलाषा मीन्स के इच्छा। तो हम अपनी भारत माता की अभिलाषा यानी कि उसकी इच्छा पूर्ण करेंगे। फिर हम, हमको अगर हमारी जान भी देनी होगी तो वो भी हम दे देंगे, पर हम अपने देश के लिए कुछ भी कर देंगे। गिरे आज है जो समाज में ऊपर उन्हें उठाएँगे, हम भारत के बच्चे हैं बस आगे बढ़ते जाएँगे। गिरे आज है जो समाज में, यानी कि अभी आप लोग देखो कि हमारा एक ऐसा भी समाज है कि जिसका मतलब कि जिसका कोई मोल मूल्य ही नहीं है। जो लोग आज गिर गए हैं, अभी हम क्या सोचते हैं कि कोई ऐसी कास्ट के लोग होते हैं तो फिर हमारे मन में थोड़ा ऐसा आ जाता है कि ये लोग से बात नहीं करनी है, इन लोगों के साथ हम नहीं ऐसे हम हंसकर बात नहीं करेंगे। तो ये जो हमारी मेंटालिटी है उसे हम दूर करना है। वो भी एक इंसान है, भारत माता का ही वो बच्चा है ना। अगर आदमी छोटा हो या बड़ा, वो कोई भी ज्ञाति का हो, कोई भी धर्म का हो, पर वो जो भारत में रहता है, जिसका जन्म भारत में हुआ है, वो भारत माता का ही बच्चा है ना। फिर ऐसे हम ऐसे क्यों सोचे कि ये तो गिरा हुआ इंसान है, इससे हम बात नहीं करेंगे, इसको हम नहीं बुलाएँगे। तो ये हमारी जो सोच है वो हमको बदलनी है। आज जो भी समाज में, अभी भी हमारा समाज एक ऐसा है कि जिसमें कोई लोग है वो आज भी उसका जीवन थोड़ा थोड़ा हमसे थोड़ा नीचा है। तो वैसे हमको ऐसे नहीं करना है। जो भी गिरा हुआ है यानी कि जो भी नीचे अभी भी जो जिसका जीवन ऐसा है कि जो थोड़ा वो लोग क्या होता है कि ज़्यादा उसने पढ़ाई नहीं की होती है, उन लोगों का थोड़ा थोड़ा मान जिसको कम मिलता है तो उसको भी हम ऊपर उन्हें उठाएँगे, यानी कि उसको भी हम अपने बराबर ही कर देंगे। हम कभी भी ऐसे मत सोचेंगे कि ये हमसे छोटा है या ये हमसे बड़ा है, हम सबको अपने बराबर से ही करेंगे। हम भारत के बच्चे हैं, बस आगे बढ़ते जाएँगे। तो हम अपनी भारत माता के बच्चे हैं, हम हमेशा आगे ही बढ़ते जाएँगे। बच्चों, एक बात हमको अच्छे से ध्यान रखनी है कि कोई भी धर्म हो, कोई भी जाति का हो।
बराबर? पर जो भारत में रहता है वो भारत माता का ही बच्चा कहलाता है और जो भारत माता का बच्चा कहलाता है उसको हम हमेशा अपने बराबर से ही समझेंगे। कभी भी उसको छोटा या गिरा हुआ इंसान मत समझेंगे और हम सबको अपना बराबर ही बनाएँगे और हम भी उसके बराबर ही रहेंगे। लास्ट में तो ऐसा ही है कि हम सब भारत माता के बच्चे हैं और हमको भारत माता को बचाने के लिए हमको हमेशा आगे ही बढ़ते जाना है। हमारे देश यानी कि हमारी मातृभूमि की रक्षा करनी है। कोई भी बाहर का आदमी यानी कि भारत के बाहर का कोई भी आदमी या कोई मनुष्य अपने देश को कुछ, अपने देश के लिए कुछ भी कोई गड़बड़ ना करे, वो हमें देखना है, बराबर? और जो लोग हमारे देश को कुछ नुकसान पहुंचाना चाहते हैं उसको हमको सबक सिखाना है, बराबर? ऐसे ही हम अपनी मातृभूमि यानी कि हम अपने भारत देश को बचाते रहेंगे। Thank you.